जेल में संजय दक्त ने लंबा समय गुसारा पेपर बैक्स जैसे आइटम बनाने के साथ साथ फे रेडियो जौकी भी रहे संजय ने कुछ यार दोस्त भी बना लिये जिनके साथ शायरी के दौर चलते थे जिशान कुरैशी और समीर हिंगले के साथ मिलकर संजय बाबा ने 500 शेर हिंदी में लिख्टा ले इनको संजय अब किताब की शकले देने वाले हैं नाम भी सोच लिया है सलाख हैं क्योंकि सलाखों के पीछे ही संजय के अंदर छिपा हुआ लेखक बाहर आया है संजय ने 500 में से तकरीबन 100 शेर लिखे हैं जील में एक बार मानेता उनसे मिलने आई थी मानेता को बुखार था इस पर संजय ने शेर लिखा है आखों में नमी थी बदन तप रहा था फिर भी होटों पे हसी थी और बातों में प्यार था आपको देख के दुख हुआ पर खुशी भी हुई उसी खुशी के साथ पैगाम भी था कि आख मुझसे महबबत करते हो